Jharkhand में रामगढ़ जिले के चुट्टूपालू घाटी में सड़क हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई। घाटी में trailer, tractor, wagon R car और इनोवा कार में टक्कर हो गई। हादसे में ट्रेलर के चालक और दो मजदूरों की मौत हो गई। मृतकों में शामिल दो युवक उत्तराखंड टनल हादसा में फंसे मजदूर राजेंद्र बेदिया और सुखराम बेदिया के चचेरे भाई हैं। 24 वर्षीय दिनेश बेदिया का भाई राजेंद्र बेदिया उत्तरकाशी के टनल में फंसा है, जबकि 27 वर्षीय शंकर बेदिया के चचेरे भाई सुखराम बेदिया भी सुरंग में फंसे हैं। दिनेश बेदिया का दो बेटा और एक बेटी है, जबकि शंकर बेदिया का एक पुत्र है जो अभी काफी छोटा है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार सुबह एक तेज रफ्तार ट्रेलर चालक ने वाहन पर से नियंत्रण खो दिया, जिससे वह तीन वाहनों से टकरा गया। इसके बाद ट्रेलर सड़क किनारे एक गड्ढे में जाकर पलट गया। इस हादसे में तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और चार अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे में एक शख्स ट्रैक्टर में फंस गया था, जिसे काफी मुश्किल के बाद बाहर निकाला जा सका। सड़क हादसे के बाद रांची पटना एनएच तैंतीस पूरी तरह से जाम हो गया। दोनों ओर वाहनों की लंबी कतार लग गई। मौके पर पहुंची पुलिस जाम को हटाने के प्रयास में जुटी है। सड़क जाम हो जाने के कारण यात्रियों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय लोगों ने बताया कि पीसीआर वैन घाटी के रास्ते गुजरने वाली गाड़ियों को रोककर पैसे लेती है। आज सुबह भी उसी रास्ते से होकर गुजरने वाले ट्रैक्टर को पीसीआर वैन ने पैसे वसूलने के लिए रोका। इसी दौरान ट्रेलर ने पीछे से उसे टक्कर मार दी और इसी दौरान दो कारों भी पीछे से आ गई, जिससे चारों गाड़ियां आपस में टकरा गई।